दुनिया में बदलाव तो आ रहा है। सैमी ज़ेन को सऊदी अरेबिया के पोस्ट डालते हुए देखकर बड़ा अच्छा सा लग रहा है, क्योंकि ऐसा लग रहा था कि यार दुनिया अभी बटी हुई है, बट अभी लग रहा है कि no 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 we all are united. I don't know why, but Sami Zayn bro, you just made it bro. Bloodline में आने के बाद आपको सऊदी में जो एक्सेप्ट किया गया है, it is crazy. <laughs> This is what happens when you join Bloodline. मेरे को तो लगता है कि अगर किसी को इंडिया में अगर इवन प्राइम मिनिस्टर भी बनना है तो उसको अगर वोट्स नहीं मिल रहे तो ब्लड लाइन ज्वाइन कर लो, क्या पता आपको वोट्स भी मिल जाए। खैर, तो यस, मैं चैंपियंस ऑफ द वर्ल्ड, मैं हूं 3dxchetan। आज की इस वीडियो में मैं लिस्ट ऑफ सुपरस्टार्स रखने वाला हूं जो कि मेरे according next world heavyweight championship जीत सकते हैं। यस, बड़ा शौक हो रहा होगा ना देखकर कि नेक्स्ट, अबे नेक्स्ट कैसे बोल रहा है, अभी तो करंट का ही नहीं पता। तो इसीलिए aj styles और seth rollins इस लिस्ट के अंदर नहीं है। एंड मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि टाइटल रॉ में आ रही है, because SmackDown का तो कुछ भी बेड़ा गर्क हो रखा है अभी अनडिस्प्यूटेड champion के championship के साथ। और अगर aj styles जीतते भी हैं तो भी रॉ में ही आ रही है, तो इसीलिए जो सुपरस्टार्स होंगे थोड़े रॉ बेस्ड होने वाले हैं। तो Seth Rollins and AJ Styles को छोड़ के जो मैंने सबसे पहला नाम रखा है, जो कि मेरे को लगता है कि इमीडिएट वर्ल्ड heavyweight champion होना चाहिए, that is the beast Brock Lesnar. Yes, काफ़ी लोग ऑलरेडी मेरे से डिसएग्री कर गए होंगे, अबे यार तूने धोखा दे दिया चेतन, तू तो बड़ा अच्छा हुआ करता था 2017-18 में, अब क्या हो गया तेरे को, तू brock lesnar को पिक कर रहा है। या फिर ये भी हो सकता है वाह तू brock lesnar को पिक कर रहा है, दोनों में से कुछ भी होगा। I am saying कि brock lesnar का वर्ल्ड heavyweight टाइटल जीतना इज इंपॉर्टेंट, because जब ऐसा बंदा भी अगर वर्ल्ड championship जीत जाता है तो ऑलरेडी प्रेस्टीज बढ़ जाती है उस टाइटल की भी, फिर लगने लगता है कि हाँ यार ये वर्ल्ड heavyweight टाइटल ही है, ये लाइक इसकी भी उतनी ही इंपॉर्टेंस है जितनी कि wwe title को मिल रही थी। Not just work horse title है, बट वर्क हॉर्स के साथ साथ इसकी प्रेस्टीज भी है। वो अलग बात है कि brock lesnar को फिर हर रॉ या फिर आ, हर पेपर व्यू में आना पड़ेगा, तो इसीलिए अगर brock lesnar एक महीने के लिए भी जीतते तो चलेगा, मतलब चार रॉ में तो वो आ ही सकते हैं ना कंटिन्यूसली, या वो भी नहीं। ले, कोई बात नहीं यार, देखो जैसी आपकी मर्जी है। मैं तो ये चाह रहा हूँ कि भले ही छोटा रन हो, लेकिन brock lesnar के कंधों पे एक बार वो वर्ल्ड heavyweight championship चढ़ गई, उसकी फोटोज दो चार निकल गई, तो वो सबके लिए अच्छा होगा, समाज में अच्छा होगा और वर्ल्ड heavyweight टाइटल का नाम भी हो जाएगा। इसीलिए जो अगला नाम मैंने रखा है वो है द बीस्ट brock lesnar का। अब वहीं जो अगला नाम जो मैंने रखा है वो brock lesnar का करंट में सबसे जानी दुश्मन Cody Rhodes। अभी Cody Rhodes का नाम रखना तो बनता है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि फिनिश द स्टोरी जो है होगी, लेकिन मैं ये भी नहीं कह रहा कि ये वर्ल्ड heavyweight टाइटल वो wwe undisputed title से पहले जीत जाएंगे, ज़रूरी नहीं है। हो सकता है कि seth rollins और brock lesnar का ही इतना लंबा रेन रहा कि भाई अगले साल की रेसलमेनिया और उसके आगे का भी टाइम निकल गया, इसके भी पूरे के पूरे चांसेस हैं। I am not saying कि भैया दो तीन महीने दो तीन महीने and it is all over, ना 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 ना, ज़रूरी नहीं है। टाइटल रेन के लंबाई की बात तो अभी तक किसी ने करी नहीं है।
तो इसीलिए मेरे को लगता है कि Cody Rhodes के पास चांसेस तो हैं कि वो चैंपियनशिप्स तो ऑलमोस्ट सारी ही जीतने वाला है। अभी तो खैर जिस तरीके की बंदे की डील रही है, जिस सरकमस्टांस में वो आया है और जिस तरीके की हाइप चल रही है, जिस तरीके की मर्चेंडाइज बिक रही है, इंटरकॉन्टिनेंटल और यूनाइटेड स्टेट्स टाइटल के लिए तो नहीं जाने वाला वो बंदा, तो इसीलिए WWE undisputed title या फिर वर्ल्ड heavyweight टाइटल के ही चांस लगते हैं। तो इसीलिए वर्ल्ड heavyweight टाइटल मैंने इसीलिए रखा है because raw में है, Cody Rhodes वहीं पर है, तो इसीलिए उसके चांसेस ज़्यादा हैं। Cody Rhodes कितना ही कह ले कि भैया उन्हें रोमन रेंस से लड़ना है, स्टोरी फिनिश करनी है, बट ड्राफ्ट के रहते नहीं कर पाओगे। वही अगला सुपरस्टार मैंने रखा है, that is Drew McIntyre. I think much like Cody Rhodes, Drew McIntyre has that similar trajectory. और ऊपर से Drew McIntyre का WWE championship जीतना we all know crowd के सामने अभी तक नहीं हुआ है, लेकिन क्राउड के सामने जो हुआ है वो है इज्जत का भाजी पुलाव, क्योंकि Drew McIntyre और कैरियन क्रॉस की जो राइवलरी थी उसने Drew McIntyre versus Roman Reigns जो भी हुआ था सबके ऊपर पानी फेर दिया। I don't know why that happened, I don't know why Karrion Kross is still with WWE, I don't know. मतलब इतना तो अब पता हो जाना चाहिए WWE को कि भाई कैरियन क्रॉस किसी के भी फायदे में नहीं है एक्सेप्ट फॉर स्कारलेट। स्कारलेट के अलावा किसी को कैरियन क्रॉस से फ़ायदा नहीं हो रहा है। बेचारे Drew McIntyre के करियर तो मेरे को लिटरली वहीं से डूबता हुआ दिखाई दे गया। वो जो I think Saudi में ही था ना ये मैच, या फिर क्लैश एट the castle में था, कहीं तो था। तो वो जो हग्गा मारा था वो नहीं होना चाहिए था। और अगर Drew McIntyre versus Roman Reigns का जो मैच हुआ था उसके बाद वैसा ही कुछ चलता रहता सिमिलरली, तो I think आज हमें Drew McIntyre Brock Lesnar और Cody Rhodes से पहले शायद से वर्ल्ड heavyweight टाइटल की पिक्चर में दिखाई दे सकते थे। बट इसलिए मैंने थोड़ा लेट रखा है कि Drew McIntyre को अपने आप को रीबिल्ड रिक्लेम करने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, that is why. Otherwise list में तो डेफिनेटली मैं रखना चाहूँगा। I would love to see McIntyre winning the world title again. Anyways, next up is Finn Balor. I mean Finn Balor को कैसे भूल सकते हैं? फिन बैलर तो एक मोस्ट प्रोमिनेंट नाम भी था इस ब्रैकेट के अंदर कि यार फिन बैलर जो है championship जीतना चाहिए। वो तो वो पहुंचे नहीं फाइनल्स के अंदर, फाइनल्स में सेथ एंड अपना एजे पहुंचे हैं। And Finn Balor is also you know former Bullet Club leader, and already मैंने Cody Rhodes को टाइटल जितवा दिया है इसके अंदर। AJ styles शायद से जीत लेंगे, I don't know man. अभी तो वही है कि इस night of champions में कौन जीतेगा, बट ऐसा लग रहा है कि बुलेट क्लब लीडर्स के लिए ये जो वर्ल्ड heavyweight टाइटल है ये बड़ी फेवर करने वाली है, तो इसीलिए मेरे को फिन बैलर का नाम भी रखना बनता है। और ऊपर से फिन बैलर अगर WWE championship ना जीते तो बुरा लगेगा, क्योंकि 2017 प्रो नहीं 2016 प्रो 2016 में फिन बैलर ने यूनिवर्सल championship जीती थी और उसके बाद से वर्ल्ड heavyweight टाइटल से तो फिन बैलर का कोई नाता ही नहीं रहा। तो उस नाते को, उस रिश्ते को मैं जोड़ने के लिए दोबारा से आया हूँ और फिन बैलर का हाथ मांगने आया हूँ अपने वर्ल्ड heavyweight टाइटल के लिए।
सो, इसीलिए मैंने भले ही थोड़ा लेट रखा होगा, भले ही थोड़ा टाइम लग जाए। इवन मेरे को अभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि जजमेंट डे में जिस तरीके से फिन बैलर चल रहा है, यहाँ पर चांसेस ज़्यादा है फिन बैलर के जीतने के। सो इमीडिएट अगर seth rollins के बाद फिन बैलर ही अगर चैलेंजर होता है then I am definitely okay with it even though Finn Balor wins oh that would be amazing. So इसीलिए next up is the demon Finn Balor. And final name जो मैंने वो रखा है एंड फिन बैलर का एनिमी रह चुके हैं नाकामुरा शिंस्के। ये अब शिंस्के नाकामुरा का नाम भी इस लिस्ट में रहना बनता है। इनकी पहली wwe championship होने वाली है क्योंकि इसके पहले छोटी टाइटल्स तो जीत चुके हैं, लेकिन बड़ी टाइटल जीतना शिंस्के नाकामुरा के लिए ही नहीं बल्कि उस फैन बेस के लिए भी ज़रूरी है जो कि एनएक्सटी ने लिटरली बीज बो के पानी डाल डाल के बड़ा किया था। वो जो फैन बेस था वो अलग ही लेवल पे था, ब्लैक एंड गोल्ड का। उस टाइम पे जो रिएक्शन आता था शिंस्के नाकामुरा को, रिएक्शन तो खैर अभी भी आ जाए। I am I am really surprised कि इतना सब होने के बाद भी इवन दो शिंस्के नाकामुरा को उतने खास मैचेस मिलते नहीं है, फिर भी शिंस्के नाकामुरा को काफ़ी अच्छा रिएक्शन मिल जाता है। तो जस्ट इमेजिन अगर उनका बिल्ड वर्ल्ड heavyweight टाइटल तक के लिए हो जाए और वो टाइटल जीत भी ले, तो आई थिंक वो बेस्ट फॉर बिजनेस हो सकता है। uh, मैं अगर प्रिडिक्शन करना चाहूँ कि नाकामुरा के पास लेट्स से कि वर्ल्ड टाइटल आ रही है तो कौन से ईयर में आएगी, आई वुड से 2025 की, 2025 के मिड में मैं एक्सपेक्ट करूंगा शिंस्के नाकामुरा जीत सकते हैं वर्ल्ड heavyweight championship, और उसके पहले तो डेफिनेटली बल्ले बल्ले है ही, but this is my prediction. Anyways definitely comments में लिखकर बताना अपने अकॉर्डिंग के आपको क्या लगता है कि seth rollins या aj styles में से जो भी वर्ल्ड heavyweight championship जीतेगा उसके बाद अगले दो सुपरस्टार कौन होंगे, कमेंट्स में लिखो। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।